तो जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। BSF tradesman की जब से ये शॉर्ट नोटिस जारी हुआ है तब से मेरे बहुत सारे भाई परेशान हैं कि क्या ये भर्ती फेक है, क्योंकि अभी तक इसका अप्लाई शुरू नहीं हुआ है। तो मैं आप सभी को बता दूं इसका अप्लाई किस लिए रुका है, इसके बारे में बात करेंगे। और दूसरी चीज़ के बारे में बात करेंगे कि आप सभी के भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, क्योंकि ये चीज़ें यहाँ पर फाइनल कर दिया गया है। और साथ ही बात करेंगे N S Q F level certificate बनवाना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा, इसके बारे में भी बात करेंगे। सब कुछ बताऊँगा, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ समझ में आएगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, यह है BSF tradesman के भर्ती का शॉर्ट नोटिफिकेशन, ठीक है। तो शॉर्ट नोटिस जब जारी हुआ था इसमें साफ साफ बताया गया था सत्रह सौ सॉरी दोस्तों इक्कीस सौ चालीस पदों पर वैकेंसी आ रही, जो कि सत्रह सौ तेईस वैकेंसी मेल के लिए है, चार सौ सत्रह वैकेंसी फीमेल के लिए है। सैलरी ये रहने वाली है, सारी चीज़ें यहाँ पे बता दी गई थी, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर बड़ा मुद्दा ये उठता है कि इस नोटिस इस नोटिस में यह नहीं बताया गया सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला। लेकिन मैं अगर आप सबको बताना चाहूँ कि ये भर्ती जो है अभी तक अप्लाई क्यों नहीं हुआ, तो मेरी बात आप सभी ध्यान सुनिएगा, क्योंकि BSF tradesman की दो हज़ार तेईस में जो वैकेंसी निकल के आई हुई थी बारह सौ चौरासी पोस्टों पर, इसको यहाँ पर बढ़ा दिया गया था और इसको बढ़ाकर यहाँ पे कर दिया गया था इक्कीस सौ अट्ठावन पद, ठीक है। उसके बाद इस भर्ती का पूरा सिलेक्शन प्रोसेस हो चुका है, लेकिन अभी तक बच्चों को ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिला हुआ है। अब जल्द ही रोजगार मेला लगने वाला है, उसमें बच्चों को ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर बड़ा मुद्दा ये उठता है कि जब तक ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिलेगा तब तक BSF tradesman की नई भर्ती नहीं आएगी। तो आप सभी ध्यान सुनिएगा, तब तक BSF tradesman की नई भर्ती नहीं आएगी। लेकिन अब यहाँ पे जो रोजगार मेला लगने वाला जल्दी, और जल्दी बच्चों को नोटिफ वहाँ पे जो ज्वाइनिंग लेटर है बांट दिया जाएगा। लेकिन BSF tradesman का जो अप्लाई है वो पंद्रह फरवरी से पहले आप सभी कर दोगे। क्या करोगे? पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस से पहले आप सभी BSF tradesman के लिए अप्लाई शुरू हो जाएगा और आप सभी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मुझे इतनी जानकारी मिली हुई है। लेकिन अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर तो आप सभी इसको बहुत ध्यान सुनिएगा। और हाँ, ये जो नोटिस है वो फेक नहीं है, ये रियल है और सही में नोटिफिकेशन आ रहा है। लेकिन बस बदलाव इतना ही होगा, जो वैकेंसी यहाँ पे इक्कीस सौ चालीस बताया गया है ये पद यहाँ पे बढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी होने क्या वाला है कि जब बच्चों को ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा दो हज़ार तेईस वाली वैकेंसी का, और जो बच्चे बीएसएफ ज्वाइन नहीं करेंगे तो उनकी वैकेंसी को भी इस इक्कीस सौ चालीस में ऐड कर लेंगे। और टोटल यहाँ पे करीब अगर अप्रॉक्स बात करें तो पच्चीस सौ पोस्ट आप सभी को BSF tradesman की देखने को मिलने वाली है। अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही जोर शोर से करिएगा अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि आप सभी इस भर्ती में सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहने वाला। देखिए, पिछली बार क्या हुआ था कि जब इसका फुल नोटिफिकेशन दो हज़ार तेईस में BSF tradesman का आया हुआ था तो उसमें लिखा गया था कि सबसे पहले आप सभी का एग्जाम होगा। क्या होगा? एग्जाम होगा। फिर यहाँ पे पीईटी पीएसटी होगा। ध्यान दीजिएगा, लिखा गया था खाली ऐसा, ठीक है। पीईटी और पीएसटी होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट ट्रेड टेस्ट और मेडिकल होगा। ये चीज़ें बताई गई थी, ठीक है। लेकिन हुआ क्या, बाद में बीएसएफ की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया वेबसाइट पर और बताया गया कि नहीं, पहले यहाँ पर फिजिकल ही होगा, ये बताया गया, उसके बाद रिटर्न एग्जाम होगा। ये चार ये चीज़ें बताई गई नोटिस के जरिए, और यहाँ पर फिजिकल उसी के पंद्रह दिन बाद शुरू कर दिया गया था। लेकिन अब की बार ऐसा नहीं होगा। पिछली बार इसलिए हुआ था क्योंकि बीएसएफ के पास यहाँ पर सेंटर अवेलेबल नहीं थे, एग्जाम कराने में उनको ज़्यादा टाइम लग जाता है, इसलिए वो यहाँ पे पहले फिजिकल ही कंडक्ट करवाए। लेकिन अब यहाँ पर एक बात क्लियर हो चुकी है कि अब की बार इस भर्ती में जो 2024 में भर्ती आ रही है, इस भर्ती में अब की बार आप सभी का यहाँ पर फिजिकल हो सकता है पहले। ऐसा आप सभी अगर सोच रहे हैं तो बहुत ही गलत सोच रहे हैं। आपका अब की बार इस भर्ती में एग्ज़ाम होने का 90% चांस है। क्या है? 90% चांस है कि इस भर्ती में अब की बार आपका एग्जाम हो पहले। तो इसलिए मैं आप सबको सजेस्ट करना चाहता हूं कि आप सभी एग्जाम की तैयारी यहां पे करते रहिए। हिंदी आएगा 25 क्वेश्चन, मैथ आएगा 25 क्वेश्चन, रीजनिंग आएगा 25 क्वेश्चन, जीके आएगा 25 क्वेश्चन। टोटल बात करें 100 क्वेश्चन आएगा, 100 नंबर कराने वाला, निगेटिव मार्किंग है नहीं। और आपको बता दें ट्रेडमैन के लिए यहाँ पर जो बड़े लेवल की तैयारी कर रहे हैं वैकेंसी, मतलब बात करें जैसे मान लो कोई यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, कोई सीजीएल तैयारी कर रहा है, कोई सीएचएल तैयारी कर रहा है, कोई मतलब कांस्टेबल स्तर छोड़ के बाकी ऊपर जो तैयारी कर रहा है, जो एसआई की भी तैयारी कर रहा है, वो यहाँ पे ट्रेडमैन का फॉर्म नहीं भरेगा। आप सभी मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, वो यहाँ पर जो एसआई की तैयारी कर रहा है यानी सब इंस्पेक्टर की, वो यहाँ पर इसके लिए ट्रेडमैन के लिए फॉर्म को नहीं भरेगा। फॉर्म को ले ट्रेडमैन के लिए फॉर्म वही भरेगा जो कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है, जो हेड कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है, वो सारे बच्चे यहाँ पर ट्रेडमैन के लिए फॉर्म को भरते हैं और ट्रेडमैन वाला बच्चा ट्रेडमैन के लिए फॉर्म तो भरता ही भरता है। तो इसलिए अगर आप सभी इसके लिए थोड़ी भी पढ़ाई करते हैं तो आप एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो। आप ये मत कहना कि पिछली बार भैया तिरासी कट ऑफ गया था, हमारा नहीं हुआ। तो देखिए पिछली बार कैसे गया था आपको बता दें, एज में छूट मिला था। पिछली बार अट्ठारह साल से लेकर छब्बीस साल तक के बच्चे जनरल का अप्लाई किए थे और S C S T O B C को जो छूट पाँच साल की मिलती है मिलती है, साथ में उनको तीन साल की छूट और दे दी गई थी। इस कारण से फॉर्म जो है ज़्यादा अप्लाई हो गया था। ये मेन कारण है पिछली बार कट ऑफ हाई जाने का। लेकिन आप सभी मेरी बात को समझते ही नहीं, समझते ही नहीं, इसलिए कैसे समझ पाओगे। मैं आपको कहता हूं आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो भी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाती है आप सभी उसे अपसेट करिए और उसे ध्यान से सुनिएगा, तभी आपको यहाँ पे हर एक चीज़ समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप सभी का इस भर्ती में एग्जाम है, ध्यान दीजिएगा एग्जाम है, क्योंकि अब की बार एग्जाम आपका ऑनलाइन माध्यम से होगा, पिछली बार भी ऑनलाइन हुआ था और अब की बार यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं कि टीसीएस एग्जाम कराएगी जो कि कंपनी है और ऑनलाइन माध्यम से एग्जाम होगा। ये बात यहाँ पर क्लियर हो चुकी है। पहले आपका एग्जाम होगा, फिर आप सभी का फिजिकल होगा, फिर आप सभी का मेडिकल, ट्रेड टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। ये सारी चीज़ें आपको भर्ती में देखने को मिल सकता है और आप सभी थोड़ा सा बस और वेट कर लीजिए, फुल नोटिफिकेशन आने वाला है, उसमें क्या कुछ बताया गया है मैं आप सबके लिए वीडियो जल्द ही बनाऊंगा। ठीक है, जैसे नोटिफिकेशन आएगा मैं आप सबके लिए सबसे पहले वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि अगर आप सभी वीडियो को लाइक करते हैं तो आपको जो भी अपडेट मिलती है, मतलब हमें जो भी अपडेट मिलती है, हम आप सबको जब भी वीडियो बनाकर जानकारी देते हैं तो आपके पास यहाँ पर वीडियो पहुँच जाता है और आप सभी उसको देख लेते हैं, आपको जानकारी मिल जाती है। ठीक है, ये मेरा उद्देश्य रहता है कि आप सबको सही जानकारी मिले इस चैनल के माध्यम से। मिल गई जानकारी, अब आप सभी बिल्कुल परेशान मत होइएगा। एज की बात कर लेते हैं तो अठारह साल से लेकर पच्चीस साल तक के बच्चे फॉर्म को भर सकते हैं और कुछ स्टेट के लिए यहाँ पर अठारह साल से लेकर तेईस साल तक के बच्चे ही फॉर्म को भर सकेंगे। ठीक है, अब की बार एज में छूट नहीं मिलेगा, ये बात भूल जाना। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।